So hello guys, what's up, I hope you are doing well. So आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Euglena के अंदर पाई जाने वाली Palmella stage के बारे में। ये जो पूरा का पूरा टॉपिक है ये आपके B S C zoology के first year के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो चलिए आज इसको देखते हैं कि Palmella stage जो है Euglena के अंदर किस तरह से एग्जिस्ट करती है और ये Palmella stage एक्चुअल में होती क्या है। So let's start. सो यहाँ पर देखिए आ जाते हैं Palmella stage in Euglena. इससे पहले कि हम Euglena के Palmella stage के बारे में जानें, हम Euglena के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि Euglena एक हमारे पास यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो कि किंगडम प्रोटिस्टा से जो है बिलोंग करता है। किंगडम प्रोटिस्टा से हमारे पास कौन से एनिमल्स बिलोंग करते हैं, तो वो वाले एनिमल, सॉरी, जो किंगडम प्रोटिस्टा हमारे पास है उसमें कौन से ऑर्गेनिज्म हमारे पास जो है बिलोंग करते हैं, तो उसमें हमारे पास ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो एक तो यूनिसेलुलर होने चाहिए और दूसरे हमारे पास कैसे होने चाहिए, दूसरे वो यूकैरियोटिक होने चाहिए, मतलब उनके पास एक प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होना चाहिए। ठीक है, अब जान लेते हैं कि Palmella stage क्या होती है, Palmella stage क्या होती है Euglena के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं, पर देखो during winter and in periods of drought. अब यहाँ पर देखो मैं सीधे आपको बता देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं आपको यहाँ पर सीधे समझा लेता हूँ इसको। ये देखिए इस तरह से कलर में चेंज कर लेता हूँ, one second one second one second. इस तरह से देखिए यहाँ पर ये मान लीजिए एक Euglena हमारे पास है, इस तरह से एक Euglena है। ठीक है, ये Euglena था हमारे पास। अब Euglena अगर तो कंडीशंस हमारे पास ठीक ठाक है, मतलब फेवरेबल है इसके सर्वाइवल के लिए, तब Euglena में कोई भी चेंज नहीं होगा, ये जो है जैसे ये सर्वाइव कर रहा है वैसे सर्वाइव कर गया। लेकिन मान लीजिए कोई अनफेवरेबल कंडीशन आ जाती है, मतलब मान लीजिए कोई विंटर आ गई, काफ़ी ज़्यादा ठंड है या तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, या कोई ऐसा कंडीशन हो गई कि इसको जो है काफ़ी ज़्यादा स्केर्सिटी हो रही है, मतलब काफ़ी कमी हो रही है इसको फूड की, तो उस कंडीशन में ये क्या कर लेता है, उस कंडीशन में ये Euglena क्या करेगा, सबसे पहले तो अपने फ्लैजिलम को जो है उड़ा देगा, मतलब अपने फ्लैजिलम को लूज कर देगा, इसको हटा देगा अपनी बॉडी में से। ठीक है, जैसे ही इसने फ्लैजिलम को हटा दिया उसके बाद ये थोड़ा राउंड हो जाएगा इस तरह से, इस तरह से देखिए पहले कैसा था, इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन बाद में कैसा हो गया ये, जब इसने फ्लैजिलम को रिमूव कर दिया तो उसके बाद ये थोड़ा राउंड हो जाएगा। ठीक है, राउंड हो गया। अब तीसरी स्टेज में ये क्या करेगा, जब ये राउंड हो जाएगा तो अपने बाहर, अपने बाहर यह क्या करेगा, एक सिस्ट की वॉल बनाएगा। अब सिस्ट की वॉल कैसे बनाएगा, लेयर्स में बनाएगा। कैसे बनाएगा, लेयर्स में बनाएगा, है ना, कैसे बनाएगा, लेयर्स में। इस तरह से देखो, जैसे ये Euglena था ना, पहले क्या किया इसने, अपने फ्लैजिलम को रिमूव कर दिया, उसके बाद ये राउंड हो गया थोड़ा, ठीक है, उसके बाद यह क्या करेगा, अपने चारों ओर ये सिस्ट की वॉल जो है फॉर्म करेगा, इस तरह से एक सिस्ट की वॉल ये जो है फॉर्म करेगा इस तरह से। ठीक है, इस तरह से देखो इसने क्या कर दिया, सिस्ट की वॉल को जो है फॉर्म कर दिया। ठीक है, इसको इस, इस, इसको क्या कहते हैं हम, encysted, N C Y S T E D, आप लिख सकते हैं एनसिस्टेड, एनसिस्टेड Euglena, इसको आप एनसिस्टेड Euglena कहते हो। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। सो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब इसमें देखते हैं इस एनसिस्टेड स्टेज में क्या होता है। अब यहाँ पर देखते हैं, इसके आगे आप समझते हैं अब एनसिस्टेड स्टेज में क्या होता है। इसको आपने नहीं देखना यहाँ तक, इसने आ, आ, इसको भी आप पहले आपने इसका स्क्रीनशॉट लेना है, उसके बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो नीचे वाले का। ठीक है, सॉरी यहीं तक है ये, यहीं तक है, ये अलग है, ये अलग है, इसको यहीं तक कर लेते हैं। अब यहाँ पर समझते कि Palmella stage क्या था। अब देखिए एनसिस्टेड का आपको पता लग गया, एनसिस्टेड Euglena क्या है वो आपको पता लग गया। अब जब एनसिस्टेड Euglena है तो वो कैसा था, वो कुछ इस तरह से था, यहाँ पर देखिए इस तरह से था, वो कुछ इस तरह से था, है ना। तो इसके बाहर क्या थी, लेयर्स लगी हुई थी, सिस्ट की लेयर लगी थी इस तरह से, फर्स्ट लेयर, सेकेंड लेयर इस तरह से सिस्ट की थी, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, ये Euglena जो है जब एनसिस्टेड फॉर्म में आ जाता है, जब ये अपना मतलब अपना सिस्ट बना लेता है, तो उसके बाद क्या होता है, ये डोरमेंट हो जाता है कुछ टाइम के लिए। डोरमेंट मतलब ऐसे ही रहेगा, ठीक है, मतलब कोई एक्टिविटी नहीं करेगा, लेकिन बाकी कोई एक्टिविटी नहीं करेगा, लेकिन रिप्रोडक्शन की एक्टिविटी ज़रूर करेगा। मतलब इसके अंदर जो है फिशन होती जाएगी। अब आपको पता होगा कि जो Euglena होता है उसके अंदर कौन सी फिशन होती है, उसके अंदर बाइनरी फिशन होती है, ठीक है। मतलब ये सिस्ट की बॉल तो ऐसी की ऐसी ही रहेगी, लेकिन जो अंदर Euglena है इसके अंदर जो है रिप्रोडक्शन होता जाएगा, मतलब इसके अंदर जो फिशन है वो होती जाएगी और ऐसे होती जाएगी, मतलब एक Euglena से दो बन गए, दो से चार बन गए, चार से आठ बन गए, मतलब इस तरह से ये Euglena जो है कंटिन्यू मल्टीप्लाई कर जाते हैं और एक स्टेज ऐसी आ जाती है कि हमारे पास इस तरह से एक स्ट्रक्चर बन जाता है। ये देखिए अब बहुत सारे Euglena हमारे पास अंदर हो गए क्योंकि रिप्रोडक्शन हो गया अंदर, बाइनरी फिशन हो गई अंदर, ठीक है। तो उससे देखिए क्या हो गया हमारे पास, उससे क्या हो गया, ये सिस्ट की बॉल तो वैसी की वैसी ही रहेगी, ये जो ग्रीन कलर है ये सिस्ट की वॉल है, ठीक है। अब पहले देखिए इस, इसके अंदर पहले एक ही Euglena था, लेकिन अब देखिए जब बाइनरी फिशन, इसमें बहुत सारे बाइनरी फिशन हो गए तो क्या हो गया, बहुत सारा Euglena हमारे पास अंदर मिल गए, ठीक है। अब देखो कैसा दिख रहा है आपको, बाहर सिस्ट की वॉल है और अंदर क्या है, अंदर हमारे पास बहुत सारे अमीबा है, या हम ये कह सकते हैं कि कॉलोनी ही है हमारे पास अमीबा की, ठीक है। तो ये जो स्टेज हमारे पास है इसको हम कहते हैं Palmella stage. तो Palmella stage में क्या होता है, Palmella stage एक ऐसी स्टेज होती है जिसमें बाहर तो सिस्ट की वॉल लगी होती है, ये काफ़ी हार्ड होती है, बाहर सिस्ट की वॉल होगी और अंदर क्या होगा, अंदर हमारे पास बहुत सारे किसी जो हमारे पास ये Euglena है इसके बहुत सारे हमारे पास इंडिविजुअल अंदर होंगे। आपको याद रखना है कि इस टाइम ये कैसा होगा, इस टाइम ये डोरमेंट कंडीशन में है, रिप्रोडक्शन के अलावा बाकी कोई प्रोसेसेस यहाँ पर नहीं चली है, है ना। तो ये ज़्यादातर डोरमेंट कंडीशन में है। और मैंने आपको कहा कि ये स्टेज कब होती है, ये स्टेज तब होती है जब कंडीशंस जो है फेवरेबल नहीं होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा सर्दी है, या कोई दूसरी अनफेवरेबल कंडीशन है इसके सर्वाइवल के लिए, तभी ये स्टेज हमें मिलेगी। सो ये था Palmella stage. आप इसको, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। I hope कि आप इस, आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।